Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे 21 नवंबर के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, इस वीडियो का जो Pdf है वो आप लोगों को हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगा, logicpathshala16, जिसका लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को स्टार्ट करते हैं मोटिवेशन कोट से। Don't give up, the beginning is always the hardest. देखिए, कभी भी ना गिव अप मत करें, क्योंकि जब आप किसी भी चीज़ की शुरुआत करते हैं ना, उस टाइम पे वो कठिन लगता है, लेकिन जब आप उसे धीरे-धीरे करते रहेंगे, उस रास्ते पे आगे बढ़ते रहेंगे, तो आपको वो रास्ता बहुत सिंपल लगने लगेगा और आप खुद सोचेंगे कि ये तो बहुत इजी था, ये तो इतना हार्ड नहीं था जितना मैंने सोचा था। तो इसलिए फ्रेंड्स, गिव अप करने के बारे में बिल्कुल मत सोचें। किसी भी काम को शुरू करने से पहले ये ना सोचें कि ये हो नहीं सकता। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ स्टार्ट करते हैं कि इंपॉर्टेंट डे से। तो आज का इंपॉर्टेंट डे है वर्ल्ड टेलीविज़न डे, जो कि कब सेलिब्रेट किया जाता है? 21 नवंबर को मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का मेन उद्देश्य क्या है? To acknowledge the importance of visual media. जो विजुअल मीडिया है, मतलब जिसे हम देख सकते हैं, उसकी इंपॉर्टेंस को एक्नॉलेज करना। पहली बार वर्ल्ड टेलीविज़न फोरम के द्वारा, फोरम जो है उन्होंने सेलिब्रेट किया था 21 नवंबर को 1996 में। ये दिन जो है सबसे पहली बार एक तरीके से सेलिब्रेट किया गया था। उसके बाद the letter के, the day later came to be known as a world television day. पहले इसे वर्ल्ड टेलीविज़न फोरम के नाम से देखिए इसको सेलिब्रेट किया गया था। उसके बाद इसका नाम क्या हो गया? World television day. Television day की इस बार की थीम क्या रही, इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखें क्योंकि एक वर्ड है तो इसलिए आप इसे मार्क करें कि इम्पॉर्टेंट होगा ही होगा। एक्सेसिबिलिटी इस बार की रही है थीम। टेलीविज़न को इन्वेंट किसने किया था? तो 1924 में जॉन लोगी बेयर्ड ने टेलीविज़न को इन्वेंट किया था। सो ये हमारे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अब बात कर लेते हैं, चलिए अभी तक हमने नवंबर के जो इम्पोर्टेंट डेज करी हैं उनको हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट नवंबर हमने किया था वर्ल्ड वीगन डे, जिसकी थीम रही celebrating for a good cause. First November को ही मनाया गया कर्नाटक का फॉर्मेशन डे। थर्ड नवंबर मनाया गया international day for biosphere reserve. Fifth November देखिए वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे, जिसकी थीम रही disaster reduction fighting inequality for a resilient future. उसके बाद सेवेंथ नवंबर को आया इन्फेंट प्रोटेक्शन डे, जिसकी थीम रही ensuring every child's right to thrive. Eight November world radiography day, theme क्या रही इसकी? सेलिब्रेटिंग पेशेंट सेफ्टी। उसके बाद देखिए टेंथ नवंबर को मनाया गया world science day for peace and development, और इसकी थीम रही friends building trust in science.
11 नवंबर को मनाया गया नेशनल एजुकेशन डे। इसकी थीम रही prioritising education, investing in our people. 12 नवंबर को मनाया गया वर्ल्ड निमोनिया डे, जिसकी थीम रही championing the fight to stop pneumonia. 13 नवंबर को मनाया गया वर्ल्ड काइंडनेस डे और फ्रेंड्स इसकी थीम रही be kind wherever possible. 14 November world diabetes day मनाया गया, जिसकी थीम रही access to diabetes care. 19 नवंबर को मनाया गया इंटरनेशनल मेंस डे और इसकी थीम क्या रही है? ज़ीरो मेल सुसाइड। तो जितने देखिए हम डेज पढ़ रहे हैं, साथ ही में हम जो उनकी थीम्स देख रहे हैं उनको भी हमको याद रखना है, क्योंकि आजकल देखिए अगर आप देखें तो एग्ज़ाम में ना थीम से भी क्वेश्चन आपके पूछे जाने लगे हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन फर्स्ट की। तो पहला क्वेश्चन है, recently which country has successfully test fired an M fifty one point three long range ballistic missile. तो ये जो मिसाइल है देखिए ये एक लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है जिसका नाम है एम फिफ्टी वन पॉइंट थ्री। अभी किस कंट्री ने इसको सक्सेसफुली टेस्ट किया है? तो रिसेंट जो है फ्रांस कंट्री ने जो है इस मिसाइल को टेस्ट किया है। M fifty one point three missile जो है ये एम फिफ्टी वन का ही एक अपग्रेडेड वर्जन है और ये एक three stage sea land strategic ballistic missile है जिसे फ्रेंच नेवी सबमरीन्स जो है उनसे लॉन्च करने के लिए इसको डिज़ाइन किया गया कि इस मिसाइल को सबमरीन से देखिए लॉन्च किया जा सकता है। एम फिफ्टी वन को पहली बार देखिए ग्राउंड बेस पे टेस्ट किया गया था 2006 में और एक बार सबमरीन से भी इसको टेस्ट किया गया था कब? 2010 से। ओके, और अब इसी का ही एक अपग्रेडेड वर्जन ये लेके आए हैं जिसको नाम क्या दिया है? M fifty one point three missile. France की बात करते हैं फ्रेंड्स, कैपिटल है पेरिस, करेंसी है यूरो, प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रॉन और प्राइम मिनिस्टर हैं Elisabeth Borne. Next question, which of the following has launched commission to foster social cohesion and loneliness? किसने अभी देखिए सामाजिक एकजुटता और अकेलेपन को बढ़ावा देने के लिए एक कमीशन को शुरू किया है? तो इस कमीशन को अभी शुरू किया है friends world health organisation W H O ने इसे शुरू किया है। देखिए अब इसका मेन क्या उद्देश्य है, तो ये जो कमीशन है ये क्या कंसीडर करेगा कि किस तरीके से कनेक्शन जो है हमारे कम्युनिटीज़ के लिए वेलबींग यानी हमारे कम्युनिटीज़ की भलाई को वो कैसे बढ़ाते हैं और साथ ही में इकोनॉमिक प्रोग्रेस और सोशल डेवलपमेंट को बढ़ावा देने में किस तरह से वो हेल्प करते हैं कनेक्शन, तो उसी को कंसीडर करेगा ये कमीशन। और इसी कमीशन को लॉन्च किसने किया है? डब्ल्यू एच ओ ने।
डब्ल्यू एच ओ की बात करते हैं तो फॉर्मेशन हुई इसकी सेवेंथ अप्रैल 1948 को। हेडक्वार्टर है जेनेवा में। डब्ल्यू एच ओ के पहले प्रेसिडेंट कौन थे? एंड्रीजा स्टेम्पर। डायरेक्टर जनरल कौन है? Tedros Adhanom. Deputy director general हैं सौम्या स्वामीनाथन जो कि इंडियन हैं। और कितनी है मेंबर कंट्रीज? 194। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, union fisheries minister Parshottam Rupala has inaugurated the two day global fisheries conference India 2023 in which city? देखिए परसोत्तम रूपाला ने कौन से शहर में दो दिन का देखिए ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस हुआ था, इस कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन किया। तो इसका उद्घाटन उन्होंने किया है अहमदाबाद शहर में। ये जो कॉन्फ्रेंस हुई थी इसमें देखिए टेन कंट्रीज से भी ज़्यादा जो थे उनके डेलीगेशंस उन्होंने इस कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट किया, जैसे कि France, Norway, Australia, Russia, Brazil, Greece, Spain, New Zealand, Zimbabwe. तो इनके जो डेलीगेशंस थे उन्होंने जो है फिजिकली तरीके से इस कॉन्फ्रेंस पे पार्टिसिपेट किया। अब याद रखिएगा इसकी theme celebrating fisheries and aquaculture wealth, ये इसकी थीम रही। मेन पर्पस जो था इस कॉन्फ्रेंस को कराने का वो ये था कि इंडिया का जो फिशरीज़ देखिए सेक्टर है उसमें सस्टेनेबल ग्रोथ एक तरीके से सस्टेनेबल ग्रोथ उसमें लेके आ सकें, तो उसके लिए जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना ताकि वो सारे जो भी इंपॉर्टेंट डिसीजंस हैं उन पर डिस्कस कर सके इस सेक्टर को लेके। तो इसी पर्पज़ से ये दो दिन का देखिए ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस हुआ था कहाँ पे? अहमदाबाद शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which was the opening film at the fifty fourth international film festival of India? तो जब ये fifty fourth international film festival शुरू हुआ, इसमें देखिए स्टार्टिंग में ही ओपनिंग फिल्म कौन सी थी? तो जो इसकी आरंभिक फिल्म थी उसमें ना उसका नाम क्या है? Catching dust. Catching dust जो है फ्रेंड्स ये एक ब्रिटिश फिल्म है, ओके, और ये ओपनिंग मूवी रही थी। और ये जो फेस्टिवल हुआ था ये भी याद रखिएगा, ये फेस्टिवल कहाँ पे शुरू हुआ है, तो इसका वेन्यू भी याद रखना है गोवा में। ओपनिंग सेरेमनी हुई थी श्यामा प्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियम जो कि बेम्बोलिम में है। इसके अलावा देखिए नौ दिन का पूरा ये इवेंट है जिसको इनॉग्रेट किया है अनुराग ठाकुर ने। अनुराग ठाकुर कौन है? ये union information and broadcasting minister हैं। सो नौ दिन का ये पूरा इवेंट रहेगा जिसको इन्होंने इनॉग्रेट किया। इसमें एक इम्पॉर्टेंट अवार्ड भी दिया जाएगा, उस अवार्ड को याद रखिएगा जो कि है Satyajit Ray life time achievement award. और ये अवार्ड किसे दिया जाएगा? Hollywood actor and producer Michael Douglas को। तो ये अवार्ड उन्हें इसी सेरेमनी में जो है प्रोवाइड उन्हें दिया जाएगा। तो ये इम्पोर्टेंट बात भी ज़रूर ध्यान रखें।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the sea buckthorn of which state और UT recently got its geographical indication tag. तो अभी किस राज्य या यूटी के सी बकथॉर्न, ये सी बकथॉर्न इस तरीके का जो है प्रोडक्ट है, ये फूड आइटम है, को भी हाल ही में देखिए अपना जीआई टैग मिला है। तो ये है फ्रेंड्स कहाँ से? लद्दाख से। और लद्दाख का ये चौथा देखिए अभी तक का लद्दाख ने चौथा जीआई टैग सिक्योर किया है सी बकथॉर्न के लिए। अदर अगर हम बात करें लद्दाख से कौन-कौन से और जीआई टैग प्रोडक्ट हैं, जैसे एप्रीकॉट जिसे रक्त से कार्पो भी कहते हैं, नेक्स्ट हो गया पश्मीना, उसके बाद देखिए लद्दाखी वुड कार्विंग, इन्हें भी देखिए जीआई टैग मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला है Sheynnis Palacios has been crowned Miss Universe for the year 2023. She is from which country? Question एक डायरेक्ट भी बन सकता है देखिए कि 2023 में मिस यूनिवर्स का क्राउन किसको दिया गया है या किसने पहना है या ये कंपटीशन किसने जीता। तो इनका नाम भी ध्यान रखेंगे, इनका नाम है शेनिस पलासियोस। अब बात करते हैं किस कंट्री से हैं ये, तो ये है फ्रेंड्स याद रखिएगा निकारगुआ से। ओके, निकारगुआ से हैं ये और इन्होंने मिस यूनिवर्स का टाइटल जीता है। इस बार मिस यूनिवर्स का कौन सा एडिशन था? 72 एडिशन। और ये कहाँ पे हुआ था? तो एल सल्वाडोर में जो है इसका आयोजन किया गया था। इसमें जो पहली रनर अप रही थी वो थी थाईलैंड की एंटोनियो पोल से, पोरसेल्ट, और जो सेकंड रनर अप रही थी उसमें वो कौन रही थी? मोराया विल्सन। वैसे फर्स्ट रनर अप इतना इम्पॉर्टेंट नहीं है, हमसे जो मेन इम्पॉर्टेंट होगा वो पूछेंगे कि इसमें ये टाइटल किसने जीता और मिस यूनिवर्स का जो ये कंपटीशन हुआ था इसमें इंडिया की तरफ से कौन थी, उनका नाम भी याद रखेंगे, श्वेता शारदा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Tamil writer Perumal Murugan has won the JCB prize for literature for which novel. अब देखिए लिटरेचर से संबंधित ये अवार्ड है तो इसमें हमें नोवेल का नाम पूछ लिया, तो इसलिए याद रखिएगा अगर कोई भी लिटरेचर से रिलेटेड अवार्ड है, अगर कोई किसी बुक के लिए किसी नोवेल के लिए मिला है तो वहाँ पे आपके लिए वो बुक भी इम्पॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पूछा है कि जो तमिल लेखक हैं पेरुमल मुरुगन, उन्हें अभी किस नोवेल के लिए लिटरेचर का जे सी बी प्राइज़ जो है उन्होंने जीता है। तो यहाँ पे उनके नोवेल का नाम क्या है? Fire word. So fire word जो नोवेल है इसी नोवेल के लिए उनको जे सी बी प्राइज़ से सम्मानित किया गया। फायर बर्ड एक इंग्लिश ट्रांसलेशन है उनके तमिल नोवेल का जो कि है आलंदा पातजी, और इसी नोवेल के लिए उन्हें ये अवार्ड दिया गया है।
नेक्स्ट बात करते हैं कुछ और इम्पॉर्टेंट अवार्ड्स की। देखिए जो रिसेंट न्यूज़ में भी रही हैं 2023 में, तो देखिए रुइजियांग झांग, इन्हें अवार्ड मिला 2013 का शास्त्र रामानुजन प्राइज़ और ये दिया जाता है मैथमेटिक्स के क्षेत्र में। नेक्स्ट देखिए वाहिदा रहमान, इनको रिसीव हुआ Dada Saheb Phalke life time achievement award. Fashion designer Rahul Mishra, इन्हें फ्रांस का देखिए ऑनर मिला Chevalier de l'Ordre des Arts et des Lettres के नाम से जो फ्रांस का ऑनर है वो इन्हें दिया गया। स्वाति नायक जो कि उड़ीसा से हैं, इनको 2023 का Norman Borlaug field award receive हुआ। और राजस्थान की जो प्रियन सेन है उन्होंने मिस अर्थ इंडिया 2023 का क्राउन पहना। तो ये हमारे इंपॉर्टेंट अवार्ड्स रही हैं 2023 की। नेक्स्ट बात करते हैं Australia has won the ODI World Cup title how many times till. So Australia ने वनडे कप का खिताब अब तक कितनी बार जीता है? क्योंकि इस बार 2023 की अगर हम बात करें तो जो वर्ल्ड कप हुआ था उसका फाइनल किसने जीता है? अगेन ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। तो ये उनका सिक्स्थ छठी बार था कि ऑस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड कप का जो है टाइटल जीता है। इससे पहले देखिए ऑस्ट्रेलिया ने 1987, 1999, फिर 2003, 2007, then 2015 और अब 2016। तो ये उन्होंने कौन सा बार जीता था? छठी बार जीता था वर्ल्ड कप का टाइटल, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने फाइनल में डिफीट किस कंट्री को किया था ये भी याद रखिएगा, इंडिया को सिक्स विकेट से डिफीट किया था। फाइनल मैच हुआ था नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में। सो, थोड़ा सा देखिए, मतलब एक तरीके से आप ऐसा बोल सकते हैं, दुख हुआ कि हम वर्ल्ड कप के इतना आगे आने के बाद नहीं जीत पाए, but we are proud of our team. हमें अपनी टीम को सपोर्ट करना है कि वो फाइनल में पहुँची हैं, जो कि एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। तो याद रखेंगे कि ऑस्ट्रेलिया ने जीता है और इससे रिलेटेड अगर हम कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लेते हैं तो देखिए जो पहला एडिशन हुआ था क्रिकेट ओडीआई वर्ल्ड कप का वो 1975 में हुआ था और अब अगला जो एडिशन होगा वो 2027 में होगा। ओके, तो कहाँ पे होगा? साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे, नामीबिया, तीन कंट्रीज़ में होगा। और 2027 की बात करते हैं तो उस टाइम उसमें 14 टीम्स जो हैं पार्टिसिपेट करेंगी। इस बार सिर्फ 10 टीम ने जो है पार्टिसिपेट किया था। जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे इस पर मैं आज आपको एक अलग से वीडियो भी प्रोवाइड कर दूंगी आईसीसी वर्ल्ड कप के बारे में, जिस जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो भी एग्ज़ाम से रिलेटेड यहाँ से क्वेश्चंस बन सकते हैं वो हम उस वीडियो में कवर कर लेंगे। यहाँ मैं आपको सिर्फ मेन मेन चीज़ें बता रही हूँ। यहाँ से देखिए हंड्रेड परसेंट मार्क करेगा, क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछा जाएगा क्योंकि वर्ल्ड कप हुआ है इस बार, तो यहाँ से क्वेश्चन बनना तो देखिए आम बात है।
कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करते हैं तो विनर रही ऑस्ट्रेलिया की टीम, रनर अप रही India. Player of the series किसे मिला ये अवार्ड? विराट कोहली को। सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए? तो सबसे ज़्यादा रन इस ओडीआई वर्ल्ड कप में विराट कोहली ने बनाए 765 रन्स। सबसे ज़्यादा विकेट्स किसने लिए? मोहम्मद शमी ने 24 विकेट्स। तो ये भी देखिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि आपने पूरे टूर्नामेंट में अगर आप देखें तो इंडियंस ही हैं यहाँ पे भी और यहाँ सबसे ज़्यादा रन और विकेट्स दोनों ही देखिए इंडियन के द्वारा ही ये अचीवमेंट हासिल की गई है। इस टूर्नामेंट का फॉर्मेट क्या था तो ये भी याद रखिएगा, राउंड रॉबिन एंड नॉकआउट। मतलब हर एक देखिए 10 टीम्स थी तो हर एक टीम का हर एक टीम के साथ में मैच हुआ। ओके, इस तरीके से ये टूर्नामेंट हुआ था। तो इसका फॉर्मेट क्या कहा गया? Round robin and knockout. Mascot का नाम क्या है? ब्लेज एंड टोंक। दो यहाँ पे मेस्कॉट ध्यान रखेंगे। थीम सॉन्ग का नाम क्या है? थीम सॉन्ग का नाम है दिल जश्न बोले। और इस बार ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? शाहरुख खान। तो ये याद रखिएगा कुछ मेन मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। और ऐसे ही देखिए और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं यहाँ से बन सकते हैं जो कि हम इस पर अलग से जो आपको एक आज वीडियो प्रोवाइड करेंगे उसमें हम सब आपको बता देंगे। सो कंप्लीट हो गए फ्रेंड्स आज के हमारे सभी क्वेश्चंस। अब बात करते हैं Static GK के क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन देखिए, LPG is a mixture of dash. LPG किसका मिक्सचर होता है? तो सही आंसर है propane and butane. So LPG जो है ये एक तरीके से कॉमनली यूज़ किया जाता है हीटिंग कुकिंग में आपको एज अ फ्यूल के तौर पे एलपीजी को यूज़ करते हैं और ये प्रोपेन और ब्यूटेन का मिक्सचर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हु बिल्ट बुलंद दरवाज़ा। बुलंद दरवाज़ा किसने बनवाया था? तो ये बनवाया था फ्रेंड्स अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ibn Battuta came to India during which rulers reign. Ibn Battuta जो है वो किसके शासक के, किस शासक के शासनकाल के दौरान भारत आया था? तो ये आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, renewable energy is generated from. Renewable energy जो है ये किससे जनरेट होती है? तो ये जनरेट होती है नेचुरल रिसोर्सेज से। So renewable energy is generated from natural resources, याद रखिएगा। अगर हम बात करें कौन-कौन से ऐसे रिसोर्सेज हैं, जैसे कि देखिए सोलर एनर्जी सनलाइट से, इसके अलावा हो गया विंड, वाटर, बायोमास, इस तरीके से जितने भी हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनसे जनरेट की जाती है रिन्यूएबल एनर्जी।
सो फ्रेंड्स, कंप्लीट हो गए हमारे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब चलिए रिवाइज कर लेते हैं कल के क्वेश्चंस को। तो पहला क्वेश्चन देखिए, According to the finance minister, India is expected to overtake Japan and Germany to emerge as the third largest economy in the world by which year? मतलब भारत जो है किस वर्ष तक जापान और जर्मनी की, जर्मनी को पीछे छोड़कर दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन जाएगा? तो भारत 2027 तक पीछे छोड़ देगा। नेक्स्ट है देखिए, which place has been listed as one of the best places to visit in Asia in 2024? So London based एक लग्जरी ट्रैवल मैगजीन है कोंडे नास्ट, उनके अकॉर्डिंग देखिए एशिया में घूमने के लिए कौन सा ऐसा स्थान है जिसको बेस्ट प्लेसेस के रूप में लिस्ट किया गया है, तो वो कौन सा है? केरल का कोच्चि शहर। नेक्स्ट है ब्रिजेंद्र नाथ गोस्वामी, इनका भी निधन हुआ, who was he? तो ये कौन थे? So right answer is famous historian थे। इनको देखिए पद्मश्री अवार्ड कब मिला था? 1998 में। और अगर बात करें पद्म भूषण अवार्ड की तो इससे सम्मानित किया गया था 2008 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank's former governor S Venkataraman passed away in Chennai? So S Venkataraman जो है, जो थे ये फ्रेंड्स आरबीआई के देखिए फॉर्मर गवर्नर रहे थे। आरबीआई के ये एटीन्थ नंबर के जो है गवर्नर रहे। Next question, in November 2023 which bank has launched UPI Lite to power small value digital transactions in India? So अभी किस बैंक ने भारत में देखिए जो छोटे वैल्यू के ट्रांजेक्शन्स होते हैं उनको एम्पावर करने के लिए यूपीआई लाइट जो है इसे लॉन्च किया, तो अभी इसे लॉन्च किया है रिसेंट फेडरल बैंक ने। Who has been appointed as a director of Jio Financial Services? तो अभी जियो फाइनेंशियल सर्विसेज के डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किसे किया गया? ईशा अंबानी को। नेक्स्ट है अशोक वासवानी, अभी किस बैंक के जो है एमडी और सीईओ अपॉइंट हुए हैं? सही आंसर है Kotak Mahindra bank. Who has been appointed as the directors of Special Protection Group? So SPG के निर्देशक के रूप में अपॉइंट कौन हुए हैं friends? Alok Sharma. Next question, who expressed gratitude on receiving the Order of British Columbia, the province highest form of recognition? So simple याद रखिएगा, ऑर्डर ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया जो ऑनर है देखिए इस ऑनर से अभी सम्मानित किसे किया गया है? The answer is Ryan Reynolds को। सो कंप्लीट हो चुके हैं यहाँ पे हमारे आज के सभी क्वेश्चंस। कल आप लोगों से हमने जो टेस्ट के क्वेश्चन पूछे थे उनको डिस्कस करते हैं। यहाँ पे देखिए ब्रॉन्ज जो है कॉपर एंड टिन, ब्रॉन्ज जो है अलॉय है कॉपर एंड टिन का। एंड ऑनियन को जब हम काटते हैं तो हमारे आंसू क्यों आने लगते हैं? क्योंकि इसमें कंटेन होता है सल्फर।
तो आप सभी ने बिल्कुल सही आंसर बताए हैं दोनों क्वेश्चंस की। आज के हमने कमेंट इंक्लूड किए हैं Neha Agarwal and Shahnawaz Rate. So friends thank you so much. अब बात कर लेते हैं चलिए आज के टेस्ट के क्वेश्चंस की। तो देखिए पहला क्वेश्चन हमारा है नेशनल वाइल्ड लाइफ डे जो है ये कब सेलिब्रेट किया जाता है, और सेकंड क्वेश्चन बताइएगा वर्ल्ड राइनो डे ये कब मनाया जाता है। सो इम्पॉर्टेंट डे है दोनों ही काफ़ी ज़्यादा, इनके आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और इसी के साथ फ्रेंड डेली करंट अफेयर का सेशन कंप्लीट होता है यहाँ पे। अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो चलिए फ्रेंड्स अब आपसे मिलेंगे हम अनदर इंपॉर्टेंट क्लास में। Till then bye, take care, have a good day and ऐसे ही फ्रेंड्स अच्छे से पढ़ाई करते रहे मेहनत करके। Thank you so much for watching this video.